नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है MD2 READER PUBLICATION। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी जानते हैं, हमारे चैनल ने आपकी Haryana Police रिटन एग्जाम को ध्यान में रखते हुए अपने इस चैनल पर एग्रीकल्चर साइंस और एनिमल हस्बेंड्री की जो ये सीरीज है चलाई हुई है, उसकी ये दूसरी वीडियो है या कह सकते हैं पार्ट टू है। पार्ट वन के लिए मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया, आप चैनल पर जाकर भी जो उसको देख सकते हैं। और साथ ही जो भाई पहली बार चैनल पर आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और रेगुलर लेटेस्ट अपडेट के लिए सभी प्रकार की पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक भी मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। ये जो सीरीज़ है तब तक चलती रहेगी तब तक आपका अच्छा सपोर्ट और प्यार आता रहेगा। और ये सीरीज़ जो मैं करा रहा हूँ इसकी खासियत आपको बता देता हूँ। जे एस एस सी ने भी Haryana Police का एग्जाम लिया था, उसमें मैक्सिमम क्वेश्चन या कहिए लगभग सारे क्वेश्चन वही आए थे जो पहले किसी न किसी परीक्षा में आ चुके हैं एग्रीकल्चर के और एनिमल हस्बेंड्री के। जो मैं क्वेश्चन आपको करा रहा हूँ ये या तो यूपीएससी या यूपीपीएस, यूपीपीसीएस, एचसीएस, यानी कि कोई ना कोई स्टेट जो आपकी एग्ज़ाम्स होते हैं उन, उनमें आए हुए हैं, सेंटर के एग्ज़ाम्स उनमें आए हुए हैं। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आज का पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। देश में वर्तमान में आईसीएआर नई दिल्ली के अंतर्गत कितने कृषि विज्ञान केंद्र कार्यरत हैं? तो ये फ्रेंड्स कितने हैं वर्तमान में देश के अंदर? 721। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर होगा। आईसीएआर नई दिल्ली के अंतर्गत 721 कृषि विज्ञान केंद्र अभी वर्तमान में देश के अंदर कार्यरत हैं। अगला क्वेश्चन है, आम्रपाली एक्स वनराज किस्मों के क्रॉस से आम की कौन सी संकर प्रजाति विकसित की गई है? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी है, अनमोल। अनमोल जो प्रजाति है आम की प्रजाति, ऐसा भी पूछ सकता है। और ये जो आम्रपाली एक्स वनराज किस्मों के क्रॉस से जो है ये तैयार की गई है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। सीडीएस में क्वेश्चन आया हुआ है, भारत के विभिन्न हिस्सों में कृषि उत्पादन भिन्न भिन्न तीव्रताओं के बाढ़ और सूखे से बहुत अधिक प्रभावित है। उस संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा एक उपाय जो है सारणीय या धारणीय नहीं होगा? तो 39 का जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा आपका। ऑप्शन नंबर सी, कृषि के लिए बाढ़ और सूखा प्रवण क्षेत्रों का परिहार। इनको याद कर लें, अपने माइंड में बिठा लें, क्योंकि यही से क्वेश्चन आने हैं फ्रेंड्स। अभी जो नेक्स्ट क्वेश्चन है आईएएस में भी आया हुआ है, यूपीपीसीएस में भी आया हुआ है। राष्ट्रीय खाद्यान्न सुरक्षा मिशन, राष्ट्रीय खाद्यान्न सुरक्षा मिशन में सम्मिलित नहीं है। तो फ्रेंड्स फोर्टी जो चालीसवां आपका क्वेश्चन, इसका सही आंसर है तिलहन। तो जो तिलहन की जो आपकी फसल है वो राष्ट्रीय खाद्यान्न सुरक्षा जो मिशन है उसमें सम्मिलित नहीं है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय हॉर्टिकल्चर मिशन किस पंचवर्षीय योजना में आरंभ किया गया था? राष्ट्रीय हॉर्टिकल्चर मिशन आपका क्वेश्चन दसवीं पंचवर्षीय योजना में, जो आपका फोर्टी वन क्वेश्चन उसका आंसर होगा बी ऑप्शन।
तो जो आपका राष्ट्रीय हॉर्टिकल्चर मिशन है वो दसवीं पंचवर्षीय योजना में आरंभ किया गया था। देखिए टॉपिक आपको थोड़ा सा बोरिंग जरूर लगेगा लेकिन ज़रूरी है, क्योंकि दस क्वेश्चन डायरेक्टली यहाँ से पूछे जा रहे हैं एग्जाम में। भूमिगत जल को अगर इसकी सीरीज़ को आप अच्छा प्यार सपोर्ट देते हैं तो बहुत जल्द आईपीसी की भी सीरीज़ मैं लेकर आया हूँ। आईपीसी तो मैं आपकी चार पाँच क्लासेस में करा दूंगा, ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है। भूमिगत जल को दूषित करने वाले अजैविक प्रदूषक कौन से हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा जी ऑप्शन नंबर सी आर्सेनिक। तो भूमिगत जल को दूषित करने वाले अजैविक जो प्रदूषक हैं वो उसमें आपका सबसे बड़ा हाथ आर्सेनिक का होता है। किसका होता है? आर्सेनिक का होता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। भारत सरकार सी बकथोर्न की खेती को प्रोत्साहित कर रही है, इस पादप का क्या महत्व है? तो ये चार स्टेटमेंट दी हुई है, इसका जो सही आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर सी होगा, एक और तीन। तो इनमें क्या कह रहा है वो देख लेते हैं। तो भारत सरकार की जो सी बकथोर्न खेती को प्रोत्साहित करने की जो स्कीम है उसका महत्व क्या है? यह मृदाक्षरण के नियंत्रण में यानी कि मृदा अपरदन के नियंत्रण में सहायक है, मरुस्थलीकरण को रोकता है, इसके अलावा इसमें पोषकीय मान होता है और यह उच्च तुंगता वाले ठंडे क्षेत्रों में जीवित रहने के लिए भली भांति अनुकूलित होती है। सी बकथोर्न खेती की मैं बात कर रहा हूँ। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आईएएस में आया हुआ है। अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। वर्ष 2019-20 के दौरान देश में कुल खाद्यान्न उत्पादन कितने मिलियन टन हुआ था? तो इसका जो सही आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी 296.7 मिलियन टन Bharat के अंदर कुल खाद्यान्नों का उत्पादन हुआ था। आगे बढ़ते हैं। प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना जिसे 2 जुलाई 2015 को मंजूरी दी गई के तहत बजट 2021-22 में कितनी राशि का प्रावधान किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी ग्यारह हज़ार पाँच सौ अट्ठासी करोड़ रुपए। ठीक है, ग्यारह हज़ार पाँच सौ अट्ठासी करोड़ रुपए। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के बानवेवें स्थापना दिवस पर राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन 16 जुलाई 2020 को कहाँ पर हुआ था? तो इसका जो सही क्वेश्चन आंसर है 47 क्वेश्चन का वो आपका होगा ऑप्शन नंबर डी नई दिल्ली के अंदर। ठीक है, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के बानवेवें स्थापना दिवस पर राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन 2020 में नई दिल्ली के अंदर हुआ था। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। पूर्वोत्तर क्षेत्र में जैव उत्पादों को बढ़ावा देने हेतु कौन सी योजना आरंभ की गई थी? जो हमारे पूर्वोत्तर राज्य हैं, पूर्व का जो हमारा क्षेत्र है, जैव उत्पादों को बढ़ावा देने के लिए वहाँ पर कौन सी योजना की शुरुआत की गई? वहाँ पर आपकी जैव मूल्य श्रृंखला विकास योजना, जैव मूल्य श्रृंखला विकास योजना 48 का बी आंसर हो जाएगा। 49 को देखते हैं। 49 में क्या कह रहा है?
2016-17 के बजट में निम्नलिखित में से किसके जन्मदिवस के अवसर पर एकीकृत कृषि विपणन ई मंच राष्ट्र को समर्पित करने की घोषणा की गई थी? देखिए 49 ये क्वेश्चन है, ये प्रीवियस पूछा गया है, तो भाई ये इस बार ऐसे आ सकता है भाई किसके जन्मदिवस के अवसर पर एकीकृत कृषि विपणन ई मंच राष्ट्र को समर्पित किया गया था? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, डाडा डॉक्टर बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर। डॉक्टर बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्रीय कृषि मंत्रालय के नाम में परिवर्तन किया गया है, अब इस मंत्रालय को किस नाम से जाना जाता है या जाना जाएगा? इसका सही आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी, केंद्रीय कृषि एवं कृषक कल्याण मंत्रालय इसका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2021-22 के बजट में प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना हेतु कितनी राशि आवंटित की गई है? तो इसका जो सही आंसर है वो आपका होगा ऑप्शन नंबर डी, पंद्रह हजार करोड़ रुपए। ये क्वेश्चन आपको एग्रीकल्चर में, एनिमल हस्बेंड्री में और तो करंट में भी आपको ये क्वेश्चन काम आने वाले हैं। तो 2021-22 के बजट में प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना की कितनी राशि आवंटित की गई है? तो इसका सही आंसर होगा पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2021-22 के बजट में प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के लिए कितनी राशि आवंटित करने की घोषणा की गई है? जो कहते हैं आप किसान पेंशन, तो ये किसान सम्मान निधि योजना भारत सरकार ने इसका नाम दिया हुआ है और इसका जो सही आंसर है वो होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि पैंसठ हज़ार करोड़ रुपए। ठीक है, 52 का ऑप्शन नंबर सी आंसर होगा पैंसठ हज़ार करोड़ रुपए इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय नमूना राष्ट्रीय नमूना सर्वेक्षण कार्यालय द्वारा दिसंबर 2015 में जारी आंकड़ों के मुताबिक 2013 में ग्रामीण औसत भूस्वामित्व कितना रह गया है? 53 का जो सही आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी 0.592 हेक्टेयर प्रति परिवार, यानी कि ज़मीन लगातार घटती जा रही है और एक परिवार के जो हिस्से है वो एक हेक्टेयर भी ज़मीन अब नहीं रही है कृषि आधारित या भूस्वामित्व के आधार पर अगर बात की जाए तो। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, 54 की अगर और बढ़ें, वैश्विक भूख सूचकांक 2020 के तहत भारत को कौन सी रैंक प्राप्त हुई है? तो भारत को चौरानवेवीं, नाइन्टी फोरवीं रैंक जो है प्राप्त हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, और ये आज का लास्ट क्वेश्चन है, उसके बाद आपको मिलेंगे वीडियो थर्ड में या पार्ट थ्री में इस सीरीज़ की। तब तक के लिए इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। बोरलांग जो पुरस्कार है निम्न में से किस वैज्ञानिक क्षेत्र में दिया जाता है? तो बोरलांग जो पुरस्कार है वो कृषि विज्ञान क्षेत्र में दिया जाता है। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, धन्यवाद।